जय श्री राम, जय Bageshwar Dham. दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब बढ़िया ही होंगे। उत्तर प्रदेश के वासियों, मैं आप सभी के लिए एक गुड न्यूज़ लेकर आ गया हूं। दोस्तों यदि आप Bageshwar Dham गुरुजी की कथा में उत्तर प्रदेश गोरखपुर में जाना चाहते हो तो दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि दोस्तों Bageshwar Dham गुरुजी 15 जनवरी 2024 से 19 जनवरी 2024 तक गोरखपुर में रहने वाले हैं। दोस्तों आगे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि Bageshwar Dham गुरुजी Gorakhpur Uttar Pradesh में कौन से स्थान पर आएंगे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, जब Bageshwar Dham गुरुजी किसी स्थान पर कथा करने के लिए जाते हैं तो सबसे पहले कलश यात्रा निकालते हैं। तो दोस्तों इस बार Bageshwar Dham की कलश यात्रा 14 जनवरी 2024 में बड़े ही धूमधाम से निकाली जाएगी। जो महिलाएं इस कलश यात्रा में शामिल होना चाहती हैं वे पीले या लाल कलर के वस्त्र बनाकर अवश्य ही रख लें। यदि वे ऐसा नहीं करेंगी तो आप इस कलश यात्रा में भाग नहीं ले पाएंगी। और दोस्तों ये कलश यात्रा उस स्थान से निकलेगी जहां पर ये कथा होगी, तो दोस्तों इसलिए आप उसी स्थान पर पहुंच जाना। दोस्तों बात कर लेते हैं 15 जनवरी 2024 की। तो दोस्तों Bageshwar Dham गुरुजी के अनुसार 15 जनवरी 2024 में शाम 4 बजे से यहां पर हनुमंत कथा स्टार्ट होगी। दोस्तों ये कथा हर इच्छा तक चलेगी। जो भक्त हनुमंत कथा सुनना चाहते हैं वे 15 जनवरी में इस स्थान पर पहुंच सकते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं 16 जनवरी 2024 की। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि Bageshwar Dham गुरुजी जब कहीं पर कथा करने जाते हैं तो एक दिन का दिव्य दरबार भी लगाते हैं। दोस्तों आपको इस कथा में भी एक दिव्य दरबार देखने को मिलेगा। दोस्तों ये दिव्य दरबार 16 जनवरी 2024 में दोपहर 12 बजे से लगेगा। जो भक्त दिव्य दरबार में शामिल होना चाहते हैं, Bageshwar Dham गुरुजी से मिलना चाहते हैं, अपने पर्चे बनवाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप अपने घर पर अर्जी बांध लेना। दोस्तों अर्जी कैसे लगाई जाती है ये तो सभी जानते हैं, लेकिन अर्जी लगाने के भी कुछ नियम होते हैं जो शायद आपको नहीं पता है। दोस्तों यदि आपको नहीं पता है तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ऊपर आई बटन पर दे देता हूं, आप यहां से जाकर इस वीडियो को देख लेना। दोस्तों हमने इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दी है। दोस्तों यदि आपकी अर्जी स्वीकार हो गई और बालाजी की कृपा आप पर हो गई तो आपकी अर्जी लग जाएगी और गुरुजी आपको नाम लेकर बुला लेंगे तथा आपके जीवन में चल रही सभी समस्याओं का अंत हो जाएगा। दोस्तों, इसलिए आप इस दिव्य दरबार में शामिल हो सकते हैं। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि दिव्य दरबार के आधे घंटे बाद या एक घंटे के बाद में यहाँ पर कथा स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, दिव्य दरबार दो से तीन घंटे का रहेगा। तो दोस्तों, आप इसी स्थान पर रुककर कथा का आनंद भी ले सकते हैं। दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी की कथा हरी इच्छा तक चलेगी। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं सत्रह अठारह उन्नीस दो हज़ार चौबीस की। तो दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी के अनुसार इन तीन दिनों में शाम चार बजे से हनुमंत कथा होगी। जो भक्त हनुमंत कथा सुनना चाहते हैं वे इसी स्थान पर रुक सकते हैं। और दोस्तों, मैं आपको एक सूचना और दे दूं, बागेश्वर धाम गुरुजी इन्हीं दिनों में एक दिन गुरु दीक्षा भी देंगे। जो भी भक्त बागेश्वर धाम गुरुजी के शिष्य बनना चाहते हैं वे इसी स्थान पर पहुंच सकते हैं। दोस्तों, गुरु दीक्षा की जानकारी आप जब इस स्थान पर पहुंच जाओगे तो आपको वहीं पर मिल जाएगी। दोस्तों, अब जल्दी से बात कर लेते हैं कि बागेश्वर धाम गुरुजी Gorakhpur Uttar Pradesh में कौन से स्थान पर आ रहे हैं। तो दोस्तों, आप इस स्थान को नोट करें। तो दोस्तों, इस स्थान का नाम है बड़हलगंज सरयू नदी के पास, Gorakhpur Uttar Pradesh. दोस्तों, एक बार ध्यान से फिर सुनिए। दोस्तों, इस स्थान का नाम है बड़हलगंज सरयू नदी के पास, जिला Gorakhpur Uttar Pradesh. दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी यहीं पर पाँच दिन की हनुमंत कथा करने वाले हैं और साथ में एक दिन का महादिव्य दरबार लगाने वाले हैं। दोस्तों, इसलिए आप इसी स्थान पर रुक सकते हो। दोस्तों, आपको कहीं पर रूम लेने की, होटल लेने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, जहां पर इनकी कथा हो रही है आप इसी स्थान पर रुक जाना। आपको यहां पर मां अन्नपूर्णा का भंडारा निःशुल्क मिलेगा। और दोस्तों, यदि आप अपने वाहन से आ रहे हो तो आपके लिए यहाँ पर पार्किंग सेवा भी बिल्कुल ही फ्री रखी गई है। दोस्तों, अर्जी लगाने के लिए या पर्चा बनवाने के लिए आपको किसी को कोई शुल्क नहीं देना है और दोस्तों, ना ही कोई टोकन सिस्टम बनाया गया है। दोस्तों, आपकी अर्जी आपकी श्रद्धा के अनुसार लगेगी। और दोस्तों, मैं आपको एक सूचना और दे दूं, बागेश्वर धाम गुरुजी जल्द ही छत्तीसगढ़ आने वाले हैं। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में कौन-कौन से स्थान पर ये प्रोग्राम करेंगे, दोस्तों इस पर हमारी बात चल रही है, हम आपको जल्द ही कंफर्म करके बता देंगे। दोस्तों, आप हमारे चैनल के साथ कनेक्टेड रहना और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों, सब्सक्राइब या लाइक करने का कोई चार्ज नहीं लगता है, एकदम ही फ्री है। दोस्तों, सब्सक्राइब और लाइक करने से बस इतना होता है, जब भी हम कोई वीडियो इस चैनल पर अपलोड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और दोस्तों, यदि अभी आपके मन में कोई डाउट है, कोई प्रश्न है, यदि आपको कुछ पूछना है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और सभी बोलें जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम।